Modi ने जब चौबीस जून को कश्मीर के नेताओं को बातचीत के लिए बुलाया था, मुद्दा था जम्मू कश्मीर। मोदी सरकार की कश्मीर को लेकर नीति साफ है कि देश में एक विधान, एक प्रधान और एक संविधान की व्यवस्था ही रहेगी। मीटिंग में कश्मीर के बड़े नेता जब आए तो प्रधानमंत्री ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। बैठक पॉजिटिव रही, लेकिन वो कहते हैं ना, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। मीटिंग खत्म होते ही नेताओं को जब मीडिया ने घेरा, तब महबूबा मुफ्ती ने और उमर अब्दुल्ला ने वही राग अलापा जिसकी वजह से उन्हें पांच अगस्त के बाद नजरबंद रखा गया था। और वो राग है ना, राग पाकिस्तान।
जम्मू कश्मीर में लोगों का इन्वॉल्वमेंट है। मैंने उनको कॉम्प्लीमेंट किया, आपने पाकिस्तान से बात की, सीज फायर कराया, बहुत अच्छी बात है। इन्फिल्ट्रेशन कम हुई, बहुत अच्छी बात है। अब अगर जम्मू कश्मीर के लोगों को सुकून मिलता है, आराम मिलता है, उसके लिए अगर आपको पाकिस्तान से फिर बात करनी पड़े, करनी चाहिए। और जो ट्रेड जम्मू कश्मीर, चाहे रावलाकोट का हो, चाहे वो मुजफ्फराबाद रोड का, उड़ी मुजफ्फराबाद हो, जो ट्रेड हमारा रुक गया है उसको चालू करने के लिए भी पाकिस्तान के साथ बात करनी चाहिए।
सुना आपने, महबूबा कह रही है कि कश्मीर के विषय में पाकिस्तान से बात होनी चाहिए। महबूबा मुफ्ती को कोई बताए कि आखिर पाकिस्तान से क्यों की जाए बात। कोई उनसे जाके कहे कि उन्हें याद दिलाए कि हमारे जवानों के सर काट कर ले जाने वाले मुल्क से बातचीत करके क्या मिलेगा। आखिर क्या मिलेगा उस मुल्क से बातचीत करके जो हमारे सोते हुए जवानों पर हमला बोल देता है। आखिर क्यों बात करें उस मुल्क से जो हमारे जवानों से भरी हुई बस को विस्फोट भरी कार से उड़ा देता है। आखिर क्यों बात करें उस मुल्क से जिसने अपने देश में उन आतंकियों को सुरक्षा दी है जिन्होंने भारत के अलग अलग शहरों में आतंकी हमले करके मासूमों की जान ली है। महबूबा कहती थी कि कश्मीर में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाने के बाद कोई तिरंगा उठाने वाला नहीं मिलेगा, खून की नदियां बह जाएंगी अगर अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए से छेड़छाड़ हुई तो। पर क्या यह सब हुआ? पिछले डेढ़ साल से घाटी में पत्थरबाजी, आतंकी हमले और उनकी समर्थक जुलूसों में आई कमी की वजह से यह बौखलाहट है। कश्मीर के नेता कहे जाने वाले ये लोग अपने बच्चों को विदेशों में भेजकर पढ़ाते हैं, अच्छी शिक्षा दिलाते हैं, पर आज उन्हें इंडिया खबर एक सुझाव देना चाहता है। अगर पाकिस्तान इतना अच्छा मुल्क है तो भेजे अपने बच्चों को वहां तालीम लेने, जहां वहां जाएं और ग्रेनेड और ए के सैंतालीस के बीच शांति से रहें। बात साफ है, महबूबा मुफ्ती और उनके जैसे पाकिस्तान परस्त नेताओं को अब यह समझना होगा कि कश्मीर में अब लोगों की सरकार आएगी, किसी एक राजनीतिक परिवार की नहीं। फिर से शांति कायम होगी, सामान्य जनजीवन आतंक के साय से मुक्त होकर फिर से जीवन की पटरी पर दौड़ेगा। हाँ, एक बात और है, केंद्र से मिलने वाली राशि जो ये राजनीतिक परिवार आपस में बांट लेते थे, वो सीधा जनता की सेवा के कार्यों में लगेगा।
न किसी पार्टी विशेष के खाते में जाएगी और न पत्थरबाजों और आतंकियों के जनाजों में शामिल होने वाली भीड़ में बटेगी। महबूबा साफ साफ कहे ना कहें, पर हम जानते हैं कि उनके दर्द की असली वजह यही है। रोशन विश्वकर्मा, india khabar live.